ukraine के ऊपर पूरी तरह से एक साथ बड़ा हमला करने का आदेश मिल चुका है। ukraine अब बुरी तरह से फंसने वाला है। शायद अब रशिया अपनी पूरी ताकत का इस्तेमाल करेगा। क्यों, कैसे, क्या, ये सब आपको इस रिपोर्ट में, वॉर अपडेट में पता चलने वाला है। लेकिन उससे पहले आपसे कहना चाहते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाल बटन दबाइए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको खबर चार दिन पहले की ना मिले, लेटेस्ट खबर मिले। लेटेस्ट खबर तभी मिलेगी जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करेंगे। पता चला है बहुत सारे ऐसे हमारे लोग हैं, हमारे चाहने वाले हैं, बुजुर्ग लोग हैं जिनको मोबाइल चलाना नहीं आता है। वो अपने बच्चों से कहते हैं कि razagraphy लगा के दो, razagraphy चैनल ओपन करके दो, नया वीडियो क्या है वो दो निकाल के। उनके लिए कहना चाहता हूं, अपने बच्चों से कहिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर दो, या अगर कोई बच्चा देख रहा है तो उसको बोलना चाहता हूं अपने वालिद के लिए, अपने माँ बाप के लिए, अपने दादा दादी जो भी आपके घर में बुजुर्ग लोग देखते हैं, आप उनके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इससे फायदा यह है कि आप उनको वीडियो खोल के दो या ना दो, वो अगर YouTube पर क्लिक करेंगे तो उनको हमारा नया वीडियो होम पेज पर ही दिख जाएगा। पहली बात। दूसरी बात यह है कि जो लोग, जो बुजुर्ग लोग सिर्फ वो वॉइस से सर्च करते हैं razagraphy बोलकर, तो उनको ये बार बार करना नहीं पड़ेगा, उनको हमारा लेटेस्ट अपडेट मिलता रहेगा। ये मेरी गुजारिश है सभी मेरे भाई बहनों से कि अपने, मेरे लिए नहीं, अपने बुजुर्ग माँ बाप के लिए, दादा के लिए ये काम कर दें। इससे देखिए हमें भी थोड़ा सा सपोर्ट मिल जाएगा। और इतनी मेहनत करने के बाद अगर आप सब्सक्राइब ही नहीं कर रहे हैं तो सोचिए फिर आप क्या ही करेंगे मेरे लिए। खैर, अब आपको बता दूं कि ukraine सरप्राइज विजिट पर रूस के डिफेंस मिनिस्टर पहुंच गए। मैं बात कर रहा हूं सर्गेई शोइगु, जो रूस के डिफेंस मिनिस्टर हैं। वो अचानक ukraine पहुंच गए और उन्होंने अपनी मिलिट्री को आदेश दिया कि आपको एक साथ कई जगह हमले करने हैं। जिन ukraine के इलाकों पर हमने कब्जा कर लिया है, ukraine वहां पर हमला कर रहा है, वहां पर रॉकेट और मिसाइल दाग रहा है और खतरनाक ताकत का इस्तेमाल कर रहा है। अब आपको, हमें ukraine के हर इलाके पर हमला करना होगा और बड़े हमले करने होंगे। इतना ही नहीं, डिफेंस मिनिस्टर ने यह भी आदेश दिया कि जल्दी जल्दी हमला कीजिए और जितना ऑपरेशन आप जल्दी कर सकते हैं उतना कीजिए, ताकि ukraine को हमारे कब्जाई हुई जगह पर हमला करने का समय ना मिले। एक्सपर्ट के मुताबिक यह कहा जा रहा है कि अब रूस के डिफेंस मिनिस्टर ने जो आदेश दिया है, इस आदेश के बाद रशिया बहुत घातक हो जाएगा। रूस की मिलिट्री अब उन उन इलाके पर हमला करेगी जिन जिन इलाके पर अब तक यूक्रेन पर हमला नहीं किया। रूस के डिफेंस मिनिस्टर अपनी सेना का मनोबल बढ़ाने के लिए पहुंचे और इसी के साथ कुछ तस्वीरें भी उस मीटिंग के सामने आई है। क्योंकि razagraphy सबूतों पर चलता है तो सबूत भी आपको मैं जरूर दिखाऊंगा, देखिए। वहीं यूक्रेन ने बड़ा दावा किया है। यूक्रेन ने कहा है कि इतना महंगा S four hundred defence system है रूस का, वो अमेरिका की हिमरास मिसाइल को नहीं रोक पा रहे हैं। यह भी दावा किया कि हमने हिमरास मिसाइल से एस फोर हंड्रेड को तबाह किया है, लेकिन उसी रिपोर्ट में हकीकत यह भी आगे लिखी हुई है कि अभी तक उसके सबूत यूक्रेन पेश नहीं कर पाया है कि उसने एस फोर हंड्रेड तबाह किया है। वहीं अगर रशिया की बात करें तो रूस इस बात से साफ इनकार कर रहा है। रिपोर्ट आ रही थी कि कीव यानी यूक्रेन, यूक्रेन को जो हथियार मिल रहे थे यूरोपीय देशों से, वो हथियार ब्लैक मार्केटिंग के जरिए बेचे जा रहे थे। तो अब यूरोप यूनियन ने कहा है कि हमें पूरा यकीन है कीव पर, यूक्रेन पर, क्योंकि उसके पास कोई वजह नहीं है हथियारों की ब्लैक मार्केटिंग करने के लिए, क्योंकि उसको खुद हथियारों की जरूरत है। हमें यकीन है ज़ेलेंस्की पर कि वो ब्लैक मार्केटिंग नहीं करेंगे। कल मैंने आपको बताया था कि यूके का एक फौजी रूस की कैद में मारा गया, जो यूक्रेन की तरफ से लड़ रहा था, उसको गिरफ्तार कर लिया, पकड़ा गया और वो कैद में मारा गया। इसके बाद यूके भड़क गया। यूके ने अपने देश में मौजूद रूसी एनवॉय को बुलाया, समन दिया उसको और जबरदस्त तरीके से उसको खरी खोटी सुनाते हुए कहा कि एक्सेप्ट करो, इस बात को मानो कि रूस की वजह से, तुम्हारी वजह से हमारा एक सैनिक मारा गया और इसलिए वो तुमको भुगतना भी पड़ेगा। यूके ने एक तरह से सामने धमकी दे दी है।
वहीं जैसे मैंने आपको बताया था वो इफेक्ट भी नजर आ रहा है। डिफेंस मिनिस्टर ने, रूस के डिफेंस मिनिस्टर ने जो आदेश दिया वो अब जमीनी तौर पर नजर भी आ रहा है। रूस ने यूक्रेन के डिनिप्रो के नए इलाके पर, यानी यूक्रेन का एक नया शहर है डिनिप्रो, वहां पर हमला कर दिया। यहां पर अभी तक कोई हमला नहीं हुआ था, लेकिन इस आदेश के बाद यहां भी हमला हो गया। देखिए
Я не знаю. Вон еще летят, вот именно П В О, короче, понеслось. Вон, смотрите.
अब रूस की चालाकी भी नजर आ रही है। कहते हैं जंग में सब कुछ जायज है, जाहिर सी बात है दिमाग फिर चलाएंगे ही, वो कौन सी नाजायज बात है। रूस पर इल्जाम यूक्रेन ने लगाया कि हमारे न्यूक्लियर प्लांट पर कब्जा उसका है, रूस का कब्जा है। अब उस न्यूक्लियर प्लांट के अंदर रूस अपने हथियारों को ले आकर छुपा रहा है। इससे मसला क्या हो रहा है? मसला ये हो रहा है कि यूक्रेन उस पर हमला नहीं कर पा रहा है। तो यानी इसको रूस की चालाकी कहिए या यूक्रेन की मजबूरी, कमेंट आप कर दीजिएगा। दोस्तों वहीं पर एक बार फिर बता दूं कि आठ जून और पंद्रह जुलाई दोनों डेट पर, दोनों दिनों में, इन दोनों तारीखों में रूस की एक डिफेंस की टीम, स्पेशल टीम पहुंची थी ईरान। उसकी तस्वीर ये रही, सैटेलाइट इमेज, जिसमें अमेरिका ने दिखाया है कि इस जगह पर रूस के एनवॉय उतरे, वो टीम उतरी और ईरान ने उनको दिखाने के लिए अपने ड्रोन सजा रखे थे। इसके बाद ईरान ने वो सारे ड्रोन्स दिखाए, डील हुई, डील के बाद रूसी वो टीम वापस गई। यानी अमेरिका ने सबूत दे दिया कि ईरान के ड्रोन का इस्तेमाल रूस कर रहा है। इन सबके बावजूद ईरान ने फिर बयान दिया कि रूस को इसने किसी तरह से कोई हथियार नहीं दिए। हकीकत यह है, दिए हैं। दोस्तों रॉकेट ग्रेड सिस्टम वो कौन सा सिस्टम होता है, आज मैं आपको दिखाऊंगा। ग्रेड सिस्टम एक ऐसी गाड़ी होती है जिस पर मिसाइल्स तैनात होती हैं, वो चलते चलते भी हमला करती है, अलग अलग जगह पर जाकर हमला करती है। वही चीज जो डिफेंस मिनिस्टर ने आदेश दिया, रूसी डिफेंस मिनिस्टर ने, अब हमले करने के तरीके भी बदल गए हैं। स्क्रीन पर देखिए, रूस लगातार इसी तरह से मिसाइल दाग रहा है, फिर यही ट्रक, यही मिसाइल भरा ट्रक आगे बढ़ता है, अपनी पोजीशन को चेंज करता है, फिर रॉकेट दागता है, फिर आगे बढ़ता है, दूसरे इलाके में जाता है, फिर रॉकेट दागता है। यानी अपने जंग और अपने हथियार चलाने का तरीका अब बदल दिया है रूस ने और हमलों की ताकत भी डबल कर दी है। अब आपको बताऊं, अमेरिका ने, बाइडन क्योंकि इजराइल पहुंचे थे, सारा खेल खेला उन्होंने। बाइडन ने तेल अवीव से यानी इजराइल से रिक्वेस्ट किया कि आप यूक्रेन को हथियार प्रोवाइड करवाइए, एडवांस हथियार दीजिए, डिफेंस सिस्टम दीजिए। और आप जानते हैं कि अमेरिका की बात इजराइल टालता नहीं है। यह बात जब रूस के कान में गई तो रूस ने मीठी जबान में इजराइल को हड़का दिया, कहा कि कोई भी कदम उठाने से पहले ठीक से सोच और समझ लेना कि हमारे खिलाफ अगर यूक्रेन को हथियार देता है इजराइल तो अंजाम फिर भुगतने के लिए तैयार रहे। इसी के साथ आपको मैं यह भी सुबह की मीटिंग में दिखा चुका हूं कि बाइडन और मोहम्मद बिन सलमान आमने सामने थे। मोहम्मद बिन सलमान से सीधा बाइडन ने सवाल यह किया कि जमाल खाशोगी को तुमने क्यों मरवाया और उसकी मौत में तुम जिम्मेदार हो, मुंह पर कह दिया। इसके बाद भाई साहब मोहम्मद बिन सलमान भी कोई पागल थोड़ी ना इंसान है, वो भी एक देश चला रहे हैं और दूसरी बात वो भी एक तानाशाही की तरह चला रहे हैं, तो जवाब तो मुंह पर मिलेगा। पता ये अब चला कि मोहम्मद बिन सलमान ने जैसे ही अपने ऊपर आता हुआ जमाल खाशोगी का सवाल देखा, पलटकर बाइडन को ही पूछ दिया कि अच्छा, अल जजीरा की पत्रकार को जिस प्रकार से इजराइल ने मरवाया, आप उस पर क्या कर रहे हो। बड़ा अद्भुत मामला हो गया था। उसके बाद एक वीडियो सामने आया है जिस वीडियो में पत्रकार पूछ रहे हैं मोहम्मद बिन सलमान से कि जमाल खाशोगी के परिवार वालों से क्या आप माफी मांगेंगे। तो उस वक्त का जो फेस एक्सप्रेशन है मोहम्मद बिन सलमान का, वो देखने लायक है, खामोश और एक क्रीपी सी स्माइल। देखिए।
Jamal Khashoggi, will you apologize to his family, sir?
Thank you guys. Thank you guys. Thank President Biden, is Saudi Arabia still pariah?
Thank you guys.
You guys. President Biden.
Just go. Walk. Walk. No, no, no. Breathe, breathe.
Thank you, thank you.
Thank you guys.
इसी के साथ आपको बता दें कि सऊदी अरब की जब सारी दुनिया से आलोचना होने लगी कि भाई आपने एयर स्पेस क्यों खोल दिया यहूदियों के लिए, इसका मतलब आप रिश्तेदारी कर रहे हो, ठीक कर रहे हो अपने रिश्ते। तो जब चारों तरफ से आलोचना हुई तो विदेश मंत्री ने सऊदी अरब के ये Clarification दिया कि अगर हमने हवाई रास्ते खोल दिए हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि हमने उनसे नॉर्मलाइजेशन कर लिया है।
हमने रिश्ते ठीक कर लिए हैं या हम उस कदम की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। ये तो भाई साहब वही वाला झूठ हो गया। मेरे एक दोस्त का नाम जानू है, बारिश हो रही थी, मैंने नीचे से आवाज मारी, मैंने कहा जानू भाई, तो उनकी अम्मा ने बोला कि नहीं है। तीसरी मंजिल से वो झांक के बोलता हाँ आ रहा हूं। <laughs> तो वही वाला इजराइल वाला हाल है। इजराइल कह रहा है कि नहीं नहीं हम रिश्ते ठीक कर रहे हैं, और इधर से सऊदी अरब कह रहा है नहीं नहीं हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है। इसी के साथ भाई साहब सऊदी अरब ने एक और हम्म बात को झुटला दिया है। इजराइल ने कहा था कि हम अरब लीग बना रहे हैं, अरब देशों के साथ मिलकर एक ग्रुप बना रहे हैं। सऊदी अरब ने कह दिया हमको इसके बारे में भैया कुछ पता नहीं है, नाम इसमें है। इसी के साथ एक तस्वीर सामने आई है, स्क्रीन पर देखिए, ये दोनों हेलीकॉप्टर जो हैं, कई हेलीकॉप्टर वैसे हैं, सीरिया के बॉर्डर पर तुर्की और रूस के हेलीकॉप्टर एक साथ उड़ते हुए नजर आए। कुछ बड़ा होने वाला है या कुछ कांड होने वाला है, ये तो अब अल्लाह ही जाने, या तुर्की, सीरिया या फिर रशिया जाने। यूक्रेन के विनित्सिया इलाके पर ऐसी बमबारी हुई है, उसको आपको फील करना पड़ेगा। देखिए ये बोर्ड था, साइन बोर्ड जो होता है, पिघल गया है। आग की उस बमबारी की गर्मी से वो पिघल गया। रूस ऐसे हमले कर रहा है। अब डिफेंस मिनिस्टर ने जो रूस के सैनिकों को आदेश दिया उसका असर नजर आ रहा है। कई इलाकों पर, वेयर हाउस पर, यूक्रेन के वेयर हाउस पर हमला किया है, बड़ी यूक्रेन की तबाही करी है। देखिए अब ukraine के कारमातोस के इलाके में, बिल्कुल नया शहर आपको बता रहा हूं, देखिए जो भी डिफेंस मिनिस्टर ने आदेश दिया उसके हिसाब से आदेश यह था कि ukraine के हर हिस्से पर हमला करो। अब मैं इसी के साथ तीसरी नई जगह बता रहा हूं, कारामातोस के इलाके पर एक मिसाइल गिरी। मिसाइल गिर गई पहले, लेकिन ब्लास्ट डेढ़ सेकंड बाद हुई। धमाका घातक था और उस धमाके से आप समझ सकते हैं चीथड़े किस तरह उड़ते होंगे। देखिए, रूस ने अपने हमलों को इस कदर फिल्मी कर दिया है, यानी हॉलीवुड फिल्मों में जो हम सीन देखा करते थे वो इसमें अब नजर आ रहे हैं। टैंक उड़ उड़ कर हमला कर रहे हैं। जी हां, सही सुन रहे हैं आप, मैं आपको दिखाने वाला हूं। क्या रूस के टैंक तेजी से आ रहे हैं, हवा में उछल रहे हैं और हवा में ही दाग रहे हैं तोप के गोले। देखिए, कई जगह ये जंग जो है मजाक में भी देखी जा रही है, मजे से भी लड़ी जा रही है। अब ukraine का एक सैनिक ऑटोमेटिक रॉकेट फायर करता है और किनारे आकर सेल्फी वीडियो बनाता है। देखिए, ये तो मजाक में देख लिया आपने, लेकिन अब आप देखिए कि ukraine किस तरह से जवाबी कार्रवाई कर रहा है।
Вот, тридцать пять, вот. Третий готов.
ukraine का एक नया शहर है बेरदांस्क, मतलब बीच साइड है, और वहां पर ukraine के अय्याश पसंद लोग, अय्याशी पसंद लोग अपनी बंदी लेकर दारू पी रहे थे। उनकी जो गर्लफ्रेंड थी वो वीडियो बना रही थी, नशे में आदमी था, पीछे लगभग एक किलोमीटर दूर मिसाइल आके गिरता है, लेकिन उससे खौफ किसी में नहीं आया, डर, क्योंकि देखिए नशा दारू का अलग होता है भाई साहब। <laughs> देखिए, इसी के साथ आईफोन ने एक बार फिर से सुनी जाती है इस बारे में बातें, हालांकि जो है हमको आईफोन पसंद नहीं है, बस हम सिक्योरिटी के लिए इस्तेमाल करते हैं कि उसमें थोड़ा डेटा सिक्योर रहता है, आप जानते हैं। हालांकि पेगासस उसके अंदर भी आ जाता है, पहले वाले फ़ोन में था हमारे। खैर, अब आईफोन ने कम से कम एक यूक्रेनी सैनिक की जान बचा ली है। गोली लगी लेकिन आईफोन था जेब में, बच गया। अब आईफोन तो मर गया लेकिन कम से कम इंसान तो बच गया। देखिए,
Оце ви бачите, як айфончики спасають життя. Я, звісно, нічого не намікаю волонтерам, але все рівно результат на лице.
इसी के साथ एदिवका, यूक्रेन के नए इलाके एदिवका पर जोरदार हमला किया है। नए नए शहरों पर हमला हो रहा है रूस का। देखिए, इसी के साथ इस्कैंडर मिसाइल भी जोरदार दाग रहा। इस्कैंडर मिसाइल आप सुन रहे हैं, आपको हल्का लग रहा है, हलवा लग रहा है। अब पहली बार आपको इस्कैंडर मिसाइल को फटते हुए दिखाऊंगा, ऐसा लगेगा जैसे कि आग का बादल फट गया हो, कोई आग का बादल हो और वो एकदम से फट के फैल गया हो। अब ऐसे सोचिए, ऐसा हमला खुदा ना करे, खुदा ना करे कभी जिंदगी में आप देखें तो आप ये देखिए, मजा मत लीजिए, बस दुआ कीजिए। चाहे यूक्रेन सही हो, चाहे रूस सही हो, चाहे दोनों गलत हो, चाहे दोनों में से कुछ भी हो, बस दुआ ये कीजिए कि ये जंग रुक जाए, क्योंकि इसमें मासूमों की जान जा रही है। देखिए,
Ох, ёб твою мать нахуй. Давай, давай, давай. Ебал я его рот.
इसी के अलावा रूस अपने एडवांस हॉविट्जर को मैदान जंग में आगे बढ़ा रहा है। खास बात यह है कि अपने हमलों को वो ड्रोन कैमरा से, गोप्रो से और एस एल आर से भी रिकॉर्ड कर रहा है और उसकी ऑफिशियल तस्वीरें जारी भी कर रहा है। सिनेमैटिक देखिए।
दोस्तों ये थी आज तक की सारी वॉर अपडेट। इस पूरी रिपोर्ट पर आपकी राय जरूर लिखिएगा, रिपोर्ट को शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए अगर आप हमें जरा सा भी सपोर्ट करते हैं। जय हिंद।
तेरा बाप आया।